नमस्कार, hindi dictation यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। रेडी हो जाइए डिक्टेशन लिखने के लिए। जो लोग अभी हाल ही में शॉर्ट हैंड जिन्होंने कंप्लीट किया है बेसिक लेक्चर्स, ठीक है, उनको लिखने में दिक्कत आएगी, ठीक, तो वो परेशान ना हो। उनके लिए एक सिंपल फंडा ये है कि आप पीडीएफ को ढूंढिए और उसको देख के पहले एक दो बार लिखिए, ठीक, फिर उसके बाद डिक्टेशन को दो तीन बार लिखिए, तब आपके अंदर वो एक्यूरेसी आएगी उस पर्टिकुलर डिक्टेशन में। जो लोग काफ़ी लंबे समय से लिख रहे हैं वो सीधे डिक्टेशन लिखना चालू करें और बाद में वो मिलान करें कि उनकी कितनी गलतियाँ आ रही हैं, ठीक, कहाँ फुल स्टॉप पैरा की प्रॉब्लम आ रही है, ठीक, कहाँ मात्राओं की गड़बड़ी आ रही है। और सबसे बड़ी बात कि टाइपिंग, टाइपिंग ये सिर्फ और सिर्फ आप ही सुधार सकते हैं और आप ही इसमें अपने अच्छे नंबर या ख़राब दोनों कर सकते हैं, ठीक। तो ये जिम्मा पूरी तरह से आपका है, डेली आप इस पे समय दें। रेडी? अधिवक्ता उभय पक्षकारान उपस्थित फुल स्टॉप। इस आदेश के जरिए डिक्रीदार द्वारा प्रस्तुत प्रार्थना पत्र दिनांक तेईस एक दो हजार बीस का निस्तारण किया जा रहा है फुल स्टॉप। इस हेतु पत्रावली का अवलोकन किया गया फुल स्टॉप। पैरा पत्रावली के अवलोकन से यह प्रकट होता है कि डिक्रीदार ने हस्तगत प्रार्थना पत्र पेश कर मदयून के विरुद्ध तीन लाख रुपए मय हर्जे खर्चे की राशि वसूली योग्य होने तथा मदयून द्वारा उक्त राशि डिक्रीदार को अदा नहीं करने एवं मदयून द्वारा राशि की अदायगी से बचने के लिए बार-बार व्यवसाय स्थल बदलकर इजराय की कार्यवाही को रोकने से मदयून को गिरफ्तारी वारंट से तलब कर उससे बकाया किराया राशि वसूल किए जाने तथा बकाया किराया राशि जमा नहीं कराने पर सिविल कारावास में भेजे जाने के आदेश दिए जाने का निवेदन किया फुल स्टॉप। पैरा इस परिप्रेक्ष्य में पत्रावली की आदेशिका दिनांक 28/5/2019 के अवलोकन से यह प्रकट होता है कि मदयून पर न्यायालय द्वारा वसूली योग्य तीन लाख रुपए की राशि होना मानते हुए वसूली वारंट जारी करने के आदेश दिए गए थे फुल स्टॉप। तत्पश्चात मदयून द्वारा किराया राशि अदा नहीं करने पर दिनांक 12/12/2019 को डिक्रीदार के निवेदन पर मदयून की चल अचल संपत्ति कुर्क किए जाने के आदेश देते हुए मदयून के विरुद्ध आदेश 21 नियम 35 सीपीसी के तहत वारंट जारी किए गए। फुल स्टॉप। मदयून की डिक्रीदार द्वारा दी गई संपत्ति के संदर्भ में जारी किए गए आदेश 21 नियम 35 सीपीसी के तहत जारी किए गए वारंट से वसूली नहीं होने से डिक्रीदार ने मदयून को गिरफ्तार कर बकाया राशि दिलाने जाने का निवेदन किया है। फुल स्टॉप। पत्रावली के अवलोकन से स्पष्ट है कि मदयून पर तीन लाख रुपए की राशि अदा करना शेष है तथा मदयून द्वारा उक्त राशि डिक्रीदार को अदा नहीं की जा रही है। फुल स्टॉप। डिक्रीदार ने हस्तगत प्रार्थना पत्र के समर्थन में स्वयं का शपथ पत्र भी पेश किया है। फुल स्टॉप। अतः डिक्रीदार द्वारा प्रस्तुत प्रार्थना पत्र स्वीकार करते हुए मदयून के विरुद्ध आदेश 21 नियम 37 सीपीसी के तहत नोटिस जारी किया जावे। फुल स्टॉप। पैरा। पत्रावली वास्ते देखने नोटिस तामील रिपोर्ट में दिनांक 30/3/2021 को पेश हो। फुल स्टॉप। पैरा। अधिवक्ता उभय पक्षकारान उपस्थित। फुल स्टॉप। बहस प्रार्थना पत्र अंतर्गत धारा 21 राजस्थान किराया नियंत्रण अधिनियम सपठित आदेश 22 नियम 3 सीपीसी दिनांक 2/1/2021 तथा मदयून बटा उजरदारी द्वारा प्रस्तुत प्रार्थना पत्र अंतर्गत धारा 21 राजस्थान किराया नियंत्रण अधिनियम 2001 सपठित धारा एक सौ इक्यावन सीपीसी दिनांक 30/1/2021 सुनी गई एवं पत्रावली का अवलोकन किया गया। फुल स्टॉप। पैरा। पत्रावली के अवलोकन से यह प्रकट होता है कि बहस उजरदारी की स्टेज पर प्रार्थीगण तथा मदयून बटा उजरदार ने पृथक पृथक प्रार्थना पत्र पेश कर यह निवेदन किया कि प्रकरण में डिक्रीदार संख्या नौ श्रीमती श्रवणी देवी गोयल की मृत्यु दिनांक तेरह दस दो हज़ार बीस को हो गई है, जिसकी मृत्यु के पश्चात भी उक्त प्रकरण का वाद कारण उनके वारिसान में शेष बचा रहता है। फुल स्टॉप। अतः प्रार्थीगण को मृतक डिक्रीदार संख्या नौ श्रवणी देवी गोयल के विधिक वारिसान के तौर पर अभिलेख पर लिए जाने का निवेदन किया। फुल स्टॉप। पैरा। मदियून के जवाब का अवलोकन करें तो मदियून ने प्रार्थीगण के उक्त प्रार्थना पत्र के संबंध में कोई ठोस आपत्ति नहीं की है तथा उक्त डिक्रीदार संख्या नौ के देहांत के पश्चात उनके वारिसान को रिकॉर्ड पर लिया जाकर प्रकरण की कार्यवाही निरंतर जारी रखे जाने का निवेदन किया। फुल स्टॉप। प्रार्थीगण ने डिक्रीदार संख्या नौ श्रवणी देवी गोयल की मृत्यु के पश्चात विहित समयावधि में स्वयं को बतौर विधिक प्रतिनिधि के रूप में अभिलेख पर लिए जाने का प्रार्थना पत्र पेश किया है। फुल स्टॉप। अतः प्रकरण के समस्त तथ्यों कॉमा परिस्थितियों को दृष्टिगत रखते हुए प्रार्थीगण तथा उज्रदार द्वारा प्रस्तुत प्रार्थना पत्र स्वीकार किया जाकर प्रार्थीगण को मृतक डिक्रीदार संख्या नौ श्रवणी देवी गोयल के स्थान पर बतौर विधिक वारिसान के रूप में अभिलेख पर लिए जाने के आदेश दिए जाते हैं। आदेश सुनाया गया। पत्रावली वास्ते पेश होने संशोधित शीर्षक बटा बहस उज्रदारी में दिनांक तीन तीन दो हज़ार इक्कीस को पेश हो। दैट्स ऑल. आप लोगों को लग रहा होगा दूसरा वाला जो पैरा एक बोला गया है जहाँ से कि कुछ कुछ मैटर सेम है, तो हाँ, चूँकि थीम दोनों ही डिक्टेशन की सेम थी तो ऐड करके टोटल वर्ड्स आपके बने हैं लगभग 628। ठीक, एक्चुअल स्पीड आपको थंबनेल में मिल जाएगी या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, पीडीएफ की लिंक telegram पे मिल जाएगी। और सबसे बड़ी चीज़ है, आप अपनी टाइपिंग स्पीड एक्यूरेसी एकदम मेंटेन रखिए, ठीक। वहाँ से नंबर ठीक ठाक आप कवर अप कर पाएंगे और एक कॉन्फिडेंस रहता है जब आपकी टाइपिंग बहुत अच्छी होती है। शॉर्ट हैंड में अगर थोड़ा मोड़ा ऊपर नीचे हुआ तो आप उसको अपनी टाइपिंग स्पीड से ठीक ठाक खींच के ला सकते हैं। एक्यूरेसी पे विशेष ध्यान दें, ठीक। जो लोग नए हैं परेशान ना होइए, मैटर आपके लिए थोड़ा डिफिकल्ट लग सकता है। आप आ, कोशिश किया करिए एक बार पूरे लेख को देख के लिखा करिए, ठीक। फिर उसके बाद उसकी रीडिंग करिए और फिर डिक्टेशन को आ, सुन के लिखने का खूब प्रयास करिए, ठीक। एक डिक्टेशन को आप चार से पाँच बार लिखिए जब तक आप स्वयं आश्वस्त ना हो जाएं कि हाँ अब इस मैटर को मैं पूरी तरह से लिख सकता हूँ, सिंगल डिजिट से भी लगभग लगभग एरर आ रही मेरी, तब आप अगली डिक्टेशन पे जाइए, ठीक। और वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ आप लोग अपने साथियों के साथ शेयर अवश्य करें, क्योंकि इन डिक्टेशंस में थोड़ा एफर्ट लगता है ढूंढने में, ठीक, कि कैसा कंटेंट देना है। दैट्स ऑल. चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो कर लें। और इन्हीं सब बातों के साथ पुरानी जो legal dictation की playlist बनी हुई है चैनल पे, चाहे वो इलाहाबाद हाई कोर्ट से संबंधित हो या अदर स्टेट के हाई कोर्ट से संबंधित वो वीडियोस बनी हुई हैं, वो सब आप लोग अपने लिए इस्तेमाल करिए, ठीक, क्योंकि सारा मैटर लीगल है। मुझे लग रहा है उसमें ऑलरेडी शायद उन्नीस बीस वीडियोस पड़ी हैं और ये राजस्थान के लिए आज दूसरा वीडियो है, तो इसका भी उपयोग आप लोग खूब करिए और दोस्तों को भी कराइए। That's all, thank you.